Welcome back friends. तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अब जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं हमारे, जिनको हम working capital limits दे चुके हैं, तो उन working capital limits वाले क्लाइंट का जब renewal ड्यू होता है, renewal मीन्स कि जब उनका लिमिट का एक्सपायरी होता है, तो अब अब हमने, हमने लिमिट को फर्दर रिन्यू करना है नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स के लिए, तो उस सिनेरियो में उनके केस को हमें कैसे जज करना चाहिए, कैसे एडजस्ट करना चाहिए। इस वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बनाऊं, ब-, बताऊंगा साइकोलॉजिकली या बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू की, कि वो चीज़ आपको, अ, सारी चीज़ें आप कर लीजिए, मैं मना नहीं करता, एडजस्टमेंट कीजिए, अ, सारे नॉर्म्स चेक कीजिए, वो सब आपको करना ही पड़ेगा, उसमें कोई मतलब सेकंड थॉट नहीं है, वो करना ही है। But at the end of the day वो हमारा एग्जिस्टिंग क्लाइंट है, उसको रिन्यू करना है। अगर रिन्यू ना करेंगे उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेज हैं क्लाइंट के लिए भी और बैंक के लिए भी। तो उन सबको चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो वीडियो के लास्ट में आपको आएंगे, तो इसलिए इस वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिए प्लीज। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं उन लोगों के लिए जिनको अभी इसका मीनिंग ही नहीं पता कि plain renewal से मेरा क्या मतलब है, क्या मत-, चीज़ होती है plain renewal. देखिए, जो भी हम working capital facilities देते हैं, चाहे कैश क्रेडिट है, लेटर ऑफ क्रेडिट है, पैकिंग क्रेडिट है, बैंक गारंटी है, अपना, अ, चाहे any other, uh, drop line overdraft है, कुछ भी लगा लीजिए। तो ये जो facilities working drop line overdraft in the sense वो वाली working capital facility जो, अ, limits के साथ में दी जा रही है, अ, कुछ drop line overdraft lab department भी करता है तो वहां पे renewal नहीं होता। तो ऑल working capital facilities, जैसे अब, अ, टर्म लोन्स है, मशीनरी टर्म लोन्स, वो working capital facilities नहीं है। Working capital facility वो क्योंकि वो पाँच साल सात साल के लिए दिए जाते हैं। Working capital facilities सिर्फ ट्वेल्व मंथ्स के लिए दी जाती हैं। All the working capital facilities are sanctioned for twelve months period. After twelve months, जब बारह महीने पूरे हो जाते हैं, then bank को, ये बैंक को डिसाइड करना होता है whether to continue the limits और not. बैंक को बारह महीने के बाद ये सोचना है कि मेरे को इस क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप अपना रखना है कि नहीं रखना। ऑब्वियसली 99.9999% cases में बैंक यही बोलेगा कि रिलेशनशिप रखना है। यूजुअली क्लाइंट के एंड पे ये बात आती है कि मेरा renewal मत कीजिए, मेरे को कहीं और लिमिट शिफ्ट करनी है या मेरे को अपनी लिमिट बंद करनी है। बट बाय बुक बैंक का डिसीजन होता है। If bank decide to continue, अगर बैंक ये सोचता है, जो कि मैंने आपको बताया ऑलरेडी कि ऑलमोस्ट ऑल द cases में बैंक कंटिन्यू का ही डिसाइड करता है, then bank renews the limit for further twelve months. बारह बारह महीने का renewal होता रहता है। पहले सैंक्शन होता है बारह महीने का, then bank बारह महीने के बाद दोबारा डिसाइड करता है कि अगले बारह महीने के लिए रिलेशनशिप कंटिन्यू करना है कि नहीं करना। अब जो ये डिसाइड करना होता है, अब मान लीजिए ये बारह महीने एक्सपायर हो गए, ठीक है, आज मान लीजिए ये फिफ्थ दिसंबर को, फिफ्थ दिसंबर दो हज़ार बाईस को ये बारह महीने एक्सपायर हो गए, तो बैंक को ये डिसीजन कितने टाइम में लेना पड़ेगा? बैंक को डिसीजन लेना पड़ेगा within one eighty days of the expiry date, within one eighty days of expiry date, यानी कि मोटा मोटा छह महीने के अंदर अंदर। अब डिसीजन से मतलब मेरा ये नहीं है कि बैंक ने अपने दिमाग में सोच लिया कि भाई ठीक है, डिसीजन से मतलब ये है कि ये सिस्टम में अपडेट हो जाना चाहिए। ये ट्रांजैक्शंस कस्टमर की सारी साइनिंग के बाद, सारी अपनी अप्रूवल्स के बाद सिस्टम में अपडेट हो जानी चाहिए विद इन 180 डेज। अगर ये अपडेट नहीं होती तो ये केस टेक्निकल एनपीए हो जाएगा। एक तो होता है फाइनेंशियल एनपीए, जो क्लाइंट के किसी फाइनेंशियल क्रंच की वजह से, क्लाइंट को कोई फाइनेंशियली प्रॉब्लम आई थी बिजनेस में, पैसा नहीं है उसके पास, बिजनेस डाउनफॉल है, उसकी वजह से खाता खराब हो गया और क्लाइंट अपना रिपेमेंट नहीं कर पाया। एक होता है टेक्निकल एनपीए। टेक्निकल एनपीए होता है कि किसी फाइनेंशियल रीजन की वजह से नहीं हुआ, किसी सिस्टम रिक्वायरमेंट की वजह से ये चीज हुई है, ठीक है। तो आरबीआई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग तो फिर वो अकाउंट टेक्निकल एनपीए हो जाएगा। तो बिलीव मी, तो यही बैंक का भी इंटरेस्ट है और क्लाइंट का भी इंटरेस्ट है, जो मैंने आपको बिगिनिंग में बताया कि कभी भी क्लाइंट नहीं चाहेगा कि मेरा अकाउंट एनपीए हो जाए, उसका सिबिल खराब होगा इस चीज से। दूसरा, बैंक भी नहीं चाहेगा कि उसका एक क्लाइंट है जो ठीक ठाक इंटरेस्ट सर्विसिंग कर रहा है, काम धंधा ठीक कर रहा है, वो एनपीए हो जाए, ठीक है। तो उससे बैंक की प्रोविजन भी इंपैक्ट होती है और बैंक की बुक्स भी खराब होती है। क्लियर? तो renewal इस वजह से एक, अ, अपने लिए जिम्मेदारी भी होती है और साथ में एक लाइबिलिटी भी होती है काइंड ऑफ बैंक के ऊपर भी कि renewal तो अल्टीमेटली करना ही पड़ता है। अब plain renewal क्या क्या मतलब होता है? plain renewal का मतलब होता है कि बैंक ने limits को एज इट इज कंटिन्यू करने का डिसीजन लिया। एज इट इज कंटिन्यू करने का मतलब जितनी सैंक्शन है, जितनी सैंक्शन है उसी सेम लेवल पे, ना कम ना ज्यादा, ना कम की ना ज्यादा की, तो सेम लेवल पे कंटिन्यू करने का फैसला कर लिया, इसको plain renewal बोलते हैं, ठीक है। बट जब आप practically काम करेंगे बैंकिंग के अंदर, बाय बुक डेफिनेशन तो यही होगी, जब आप practically काम करेंगे तो कई बार जब renewal के साथ renewal कम रिडक्शन करनी होती है, renewal कम रिडक्शन करनी होती है जब हमने मतलब अपने से जो लास्ट एक्सपोजर है उससे कुछ रिड्यूस करना है एक्सपोजर, तो देन उसको भी plain renewal की कैटेगरी में डाला जाता है, मतलब उसको ट्रीट किया जाता है in line with plain renewal. ये चीज का आप ध्यान रखना, renewal कम रिडक्शन को भी then in line with plain renewal treat किया जाता है। इसमें एक चीज मैं आपको हाईलाइट करना चाहूंगा, आपका इसमें सवाल हो सकता है कि all working capital facilities for 12 months period. आप बोलेंगे कि सर जो एलसी होती है या पैकिंग क्रेडिट होती है उसको यूजुअली हम 3 महीने के लिए या 180 डेज के लिए सैंक्शन करते हैं, तो क्या 3 महीने 180 डेज बाद उनका renewal करना पड़ेगा? जी नहीं, जो एलसी या पैकिंग क्रेडिट की ट्रांजैक्शंस जो आप ये टाइम पीरियड देखते हैं ना, ये उनकी सेटलमेंट का टाइम होता है।
उनका सेटलमेंट का टाइम होता है। बट जो एलसी की लाइन कितने टाइम तक वैलिड है, वो ट्वेल्व मंथ्स तक वैलिड होती है। Twelve months with six months की एक्सटेंशन, क्योंकि बैंक को सिक्स मंथ्स का डिसीजन लेने का टाइम दिया जाता है। अगर ये वन एटी डेज भी एक्सपायर हो गए तो टेक्निकल एनपीए हो जाएगा, फिर सारी लिमिट्स जीरो हो जाएंगी, अगर सिस्टम में जीरो हो जाएंगी और जो ओवर एंड अबव उसकी यूटिलाइजेशन हुई वो सारी ओवरड्यू हो जाएगी और क्लाइंट को रीपे करनी पड़ेगी। ठीक है, क्लियर है ये चीज। तो वो सेटलमेंट का टाइम होता है तीन महीने, एक सौ अस्सी महीने दिन, या बैंक गारंटी के केस में तीन साल, चार साल, पांच साल, बट उनकी validity, system validity twelve months ही होती है। समझ गए? तो ये हो गया plain renewal. अब बात आती है कि plain renewal के केस में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हमें लेने चाहिए क्लाइंट से। सबसे पहले ये चीज ध्यान से देखिएगा, अंडरराइटिंग अभी देखिए यहाँ पे आपकी अंडरराइटिंग स्टार्ट है, तो आपको क्या देखना है कि सबसे पहले आपको क्लाइंट से latest audited financial with audit report आपको लेनी लेनी है। लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल, जब आपने, अब आप देखिए, अब आपका कस्टमर एग्जिस्टिंग कस्टमर है, आपने उस कस्टमर को हो सकता है एक साल पहले ऑन बोर्ड किया हो, मतलब फ्रेश प्रपोजल जब पहली बार किया हो, हो सकता है एक साल पहले किया हो, हो सकता है दो साल पहले किया हो, हो सकता है दस साल पहले किया हो, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो अब आपको सिर्फ अपडेटेड फाइनेंशियल लेने हैं जो आपने लास्ट टाइम नहीं लिए थे। तो अब आपको एक चीज का ध्यान रखना है, जैसे अभी अब हम दिसंबर मंथ में बैठे हैं, तो दिसंबर मंथ में क्लाइंट के 2022 के फाइनेंशियल्स का ऑडिट हो चुका है, ऑब्वियसली हो चुका है। तो क्लाइंट आपको 2022 के audited financial with audit report and ITR देगा ही देगा, इसमें कोई सेकंड थॉट नहीं है। बट इसमें आपको क्या चीज का ध्यान रखना है, इसके अंदर आपको देखना है कि जब हमने लास्ट सैंक्शन किया था, वो लास्ट सैंक्शन आपका फ्रेश भी हो सकता है या लास्ट ईयर आपका renewal भी हो सकता है। अगर आपने क्लाइंट दो साल पहले ऑनबोर्ड किया था अपने बैंक में, तो फर्स्ट renewal उसका पिछले साल हुआ होगा, क्योंकि बारह महीने बाद renewal होता है, तो ठीक है, तो बारह महीने बाद renewal हुआ होगा पहले। तो उस समय, समय आपको पिछला नोट निकाल के देखना है, पिछली सैंक्शन निकाल के देखनी है कि उस समय हमने कौन से ईयर के फाइनेंशियल लिए थे। अब मान लीजिए कि लास्ट renewal आपने सितंबर 2021 में किया था, आज है दिसंबर 2022, ठीक है, तो आपका renewal आइडियली सितंबर 22 में ड्यू बनता है, बारह महीने, बारह महीने बाद, बट आपके पास छह महीने का टाइम होता है ना, तो अब दिसंबर 22 आ गई तो चलो ठीक है, आप तीन महीने ओवर में चल रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है लास्ट ईयर सितंबर 21 में renewal हुआ हो, तो सितंबर 21 में जब renewal हुआ होगा तो उस टाइम इकतीस तीन इक्कीस के audited financials might not be submitted. उस टाइम क्लाइंट ने हो सकता है कि आपको प्रोविजनल फाइनेंशियल्स ही दिए हो 21 के, क्योंकि सितंबर 21 में ड्यू डेट्स एक्सटेंड हो गई थी, तो हाईली अनलाइकली है कि क्लाइंट ने उस टाइम ऑडिट कराया होगा, ठीक है। तो आपको लास्ट अप्रूवल चेक करना है कि लास्ट अप्रूवल के समय इकतीस तीन इक्कीस के ऑडिटेड फाइनेंशियल हमने देखे थे या नहीं देखे थे, या प्रोविजनल देखे थे या देखे ही नहीं थे।
अगर वो मिस्ड थे, मान लीजिए इकतीस तीन इक्कीस के आपने प्रोविजनल देखे हुए थे पिछले नोट के अकॉर्डिंग, तो आपको लेटेस्ट के साथ पिछले साल के ऑडिटेड रिजल्ट भी लेने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। सिमिलर चीज आपकी एप्लीकेबल है आईटीआर के लिए, बोरोवर और गारंटर दोनों की आईटीआर के लिए। इस साल की इसके साथ की लेटेस्ट तो लेनी लेनी है, पर अगर पिछले साल भी आपने आईटीआर नहीं ली थी 21 की मान लीजिए, क्योंकि उस टाइम आपने प्रोविजनल पे एडजस्ट किया था केस, ठीक है, तो उसके साथ आपको उस साल की भी आईटीआर लेनी पड़ेगी। तो लास्ट नोट में चेक कर लीजिए कि कब तक का हमने एडजस्टमेंट किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर उसके कोई एड्रेस में चेंज है, कोई चीज में अपडेशन हुई है, तो उसके लेटेस्ट केवाईसीज आपको लेने पड़ेंगे। कोई पार्टनरशिप का केस है, अगर पार्टनरशिप डीड में चेंज हुआ है तो लेटेस्ट पार्टनरशिप डीड आपको लेनी पड़ेगी। वो चेंज छोटा सा भी हो सकता है, कोई प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का चेंज हो सकता है, बड़ा चेंज भी हो सकता है, कोई पार्टनर्स का चेंज हो सकता है, माइट भी कोई इंटरेस्ट का या सैलरी का एक्सपेंसेस का कोई चेंज हो सकता है कि कितना सैलरी देंगे, कितना इंटरेस्ट देंगे, कुछ भी अगर कुछ चेंज हुआ है तो लेटेस्ट पार्टनरशिप डीड लेनी पड़ेगी। ये पता कैसे लगेगा कि चेंज हुआ है, ये आपको क्लाइंट से डिस्कस करना पड़ेगा। अगर कंपनी का केस है तो अगर कोई मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में कोई चेंज हुआ है तो आपको लेना पड़ेगा। लेटेस्ट डायरेक्टर लिस्ट आपको लेनी पड़ेगी, ये क्लाइंट से वैसे भी लेनी पड़ेगी, अगर चेंज नहीं भी हुआ तो क्लाइंट की काइंड ऑफ डिक्लेरेशन होती है कि एज ऑन डेट भी यही डायरेक्टर्स हैं मेरी कंपनी में। तो similarly latest share holding list उनसे लेनी पड़ेगी विद परसेंटेज होल्डिंग, ये भी आपको लेनी पड़ेगी उससे, चाहे चेंज हुआ हो चाहे ना हुआ हो, ये क्लाइंट की डिक्लेरेशन होती है, क्योंकि ये चीज आप एज ऑन डेट कहीं पे प्रॉपर एकदम से चेक नहीं कर सकते अगर फाइलिंग वहां पे नहीं हुई हुई तो, ठीक है। लास्ट ट्वेल्व मंथ्स की आपको जीएसटी रिटर्न्स देखनी लेनी पड़ेंगी क्लाइंट से, सेल्स का ट्रेंड देखने के लिए। कुछ बैंक अठारह महीने या चौबीस महीने चौबीस महीने के भी मांगते हैं, तो वो आप अपने बैंक के हिसाब से देख लीजिए, यूजली बारह महीने की लेनी होती है। उसके बाद क्योंकि ये आपका एग्जिस्टिंग कस्टमर है, आपने इसको working capital दे रखा है, तो आई सपोज एवरीवन सपोज कि क्लाइंट सारी बैंकिंग आपके साथ कर रहा होगा, तो आपको बैंक स्टेटमेंट तो आपके बैंक की ही है, तो क्लाइंट से मांगने की जरूरत नहीं है बैंक स्टेटमेंट। तो बैंक स्टेटमेंट आप अपने बैंक की निकाल लीजिए सॉफ्टवेयर में से। पर अगर क्लाइंट का किसी दूसरे बैंक के साथ कोई अकाउंट है और आपको पता है था कि ये कोई अकाउंट है या चल रहा है या उधर भी कोई ट्रांजेक्शन कर रहा है, तो उसकी बैंकिंग आपको लेनी पड़ेगी बारह महीने की। उसके बाद लास्ट नोट के बाद उसने अगर कोई नए लोन्स लिए हैं जो कि बड़े हैं या क्रिटिकल हैं, मतलब छोटे मोटे लोन्स की बात नहीं कर रहा, कोई पीएल ले लिया या कोई बीएल ले लिया या कोई इसने कार लोन ले लिया, कोई प्रॉपर्टी लोन्स लिए हैं, कोई बड़े लोन्स लिए हैं, तो उनका sanction letter, statement of account वगैरह जो भी आपको सुटेबल लगता है, तो वो नए लोन्स की डिटेल के लिए आपको लेना पड़ेगा जो लास्ट सैंक्शन में अपडेटेड नहीं थे। पिछले सैंक्शन में, चाहे वो पिछला सैंक्शन आपका फ्रेश था चाहे रिन्यूअल था, पिछले सैंक्शन में जो लोन्स के बारे में नहीं मेंशन था, उसके बाद उसने जो लोन्स उठाए हैं उनकी लेटेस्ट डिटेल्स आपको लेनी पड़ेंगी। तो मोटा मोटा यही चेकलिस्ट होती है अक्रॉस द इंडस्ट्री, ठीक है।
देन अब आपका पार्ट आ गया असेसमेंट कैसे करें, कैसे शुरू करें, कैसे केस को देखें, क्या क्या चेक करें। ध्यान से देखिएगा, जब भी आपको एज एन अंडरराइटर या relationship manager जो भी प्रोफाइल में आप हैं, जब भी आपको बोला जाए कि भाई ये आपका क्लाइंट है, अगर आप relationship manager भी हैं, आपको जब दिया जाता है कि ये आपका एग्जिस्टिंग ये कस्टमर है, आपको इस कस्टमर का renewal करवाना है, तो एज अ relationship manager भी सबसे पहले स्टेप क्या होना चाहिए, अगर आप उस कस्टमर के बारे में नहीं जानते तो सबसे पहला स्टेप होना चाहिए कि आप उसका प्रीवियस सैंक्शन नोट जो है ना, प्रीवियस जो लास्ट सैंक्शन हुआ है, चाहे लास्ट ईयर आपने उसका renewal किया है, चाहे उसको आपने फर्स्ट टाइम ऑनबोर्ड किया, उसको अच्छे से घोल के पीना है आपको। सबसे पहले शुरुआत यही करनी है। सारी चीजें भूल जाइए, सारे डॉक्यूमेंट्स जो नए आए हैं, लेटेस्ट आए हैं, जो जो मैंने चेकलिस्ट दिखाई आपको, सबको साइड पर रख दीजिए। पहले सबसे पहले ये उठाइए पिछला सैंक्शन नोट और ये चेक कीजिए कि लास्ट सैंक्शन होने के बाद, अब मान लीजिए लास्ट सैंक्शन हुआ था सितंबर 21 में, आज है अभी है दिसंबर 22, तो during this period, during this period कोई मॉडिफिकेशन तो नहीं हुआ प्रपोजल में। मॉडिफिकेशन देखिए होते रहते हैं ना कि क्लाइंट बीच में जी मान लीजिए दिसंबर 21 में आ गया कि मेरे को प्रॉपर्टी चेंज करनी है, मार्च 22 में आ गया कि फॉर एग्जांपल मेरे को एनहेंसमेंट लेनी है, एनहेंसमेंट लेनी है जी, तो मार्च 22 में आपने एनहेंसमेंट को रिजेक्ट किया, ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि ड्यूरिंग द ईयर हमने क्या क्या अपने बैंक में इंटरनली किया। तो मेरे कहने का मतलब है कि लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में या last twelve months word use नहीं करना चाहिए, या post last sanction word use करना चाहिए कि पोस्ट लास्ट सैंक्शन उस क्लाइंट की क्या क्या हैपनिंग्स हुई आपके बैंक में, कोई उसने चेंजेस करवाए, कोई गारंटर एडलेस करवाया, प्रॉपर्टी एडलेस करवाई, कोई टर्म्स एंड कंडीशंस। जैसे मान लीजिए मेरे पास अभी एक केस आया था, उसमें मैंने पैकिंग क्रेडिट का टेन्योर 90 डेज दिया था, सितंबर में मैंने केस को ऑनबोर्ड किया था, अभी दिसंबर 22 चल रहा है, तीन महीने बीते हैं, क्लाइंट का मॉडिफिकेशन नोट आ गया कि भाई मेरा टेन्योर जो है वो 90 डेज से 180 डेज कीजिए, क्योंकि मेरा 180 डेज के अंदर अंदर ही सेटलमेंट होता है। तो इस तरह से मतलब ये मॉडिफिकेशन ये बहुत क्रिटिकल है। ये आपको रिलेशनशिप या तो पुराना relationship manager देगा या आपको बॉस देगा जो पुराना बैठा है सिस्टम में, या ऑपरेशंस टीम देगी जिनके पास ये मॉडिफिकेशंस अपडेट होती हैं, तो ये निकलवानी जरूरी है, ठीक है। तो इन चीजों के बाद ये चीज सबसे पहले ये चीज पकड़िए, और उसमें जब आप पिछला नोट पढ़ेंगे, अब आप देखिए क्लाइंट के बारे में नहीं जानते, आप पहली बार केस देख रहे हैं, तो इस चीज से शुरुआत की, तो पहले उसका बिजनेस मॉडल नोट कीजिए कि क्या काम करता है बंदा एग्जैक्टली। बिजनेस मॉडल आपने नोट कर लिया, तो जब आप क्लाइंट से अब दोबारा बातचीत करने जाएंगे, विजिट करने जाएंगे, तो चेक कीजिए कि कहीं उस बिजनेस मॉडल में कोई चेंज तो नहीं हो गया, क्लाइंट से डिस्कस कीजिए। कई बार क्या होता है कि उस बिजनेस मॉडल में लास्ट सेक्शन में ये लिखा होता है कि क्लाइंट ये प्रोडक्ट्स ऐड करने जा रहा है, या इन कंपनीज के साथ काम करने जा रहा है, या इन कंट्रीज के साथ एक्सपोर्ट करने जा रहा है, या ये एडिशनल सेटअप लगाने जा रहा है और ये सेटअप ये दो तीन महीने में शुरू कर देगा, या इन कंपनियों के साथ दो तीन महीने में काम शुरू कर देगा, या इन कंट्रीज में दो तीन महीने में काम शुरू कर देगा, या इस प्रोडक्ट में दो तीन महीने में काम शुरू कर देगा। तो ये चीजें नोट कीजिए।
कि लास्ट सैंक्शन में ये कमिटमेंट्स हुई थी, ये पॉइंट रेज हुए थे, ये क्लाइंट ने वायदे किए थे। तो अब आपका फर्ज बनता है चेक करना कि क्या वो चीजें इंप्लीमेंट हो गई हैं, क्या उन चीजों का क्या स्टेटस है, क्या वो बातें हवा में ही थी लास्ट टाइम renewal प्रपोजल करवाने के लिए फ्रेश या renewal, या इस उनको वाकई इंप्लीमेंट किया गया, या उनका कोई इंपैक्ट आया या नहीं आया। ठीक है, तो कई बार हो सकता है कि इन चीजों का पॉजिटिव इंपैक्ट भी आए, नेगेटिव भी आए, कि ये चीजें शुरू हो गई हैं तो क्लाइंट का बिजनेस बूस्ट कर गया इन चीजों की वजह से, या हो सकता है कि क्लाइंट इनमें सक्सेसफुल ना हो पाया तो डाउनफॉल चला गया इनकी वजह से। तो ये चीजें चेक कीजिए। ठीक है, प्रमोटर्स को चेक कीजिए कि कौन-कौन प्रमोटर्स हैं, पिछले नोट में पढ़िए, उनकी एज क्या है। कई बार हमने लास्ट सेंक्शन में कॉल ली होती है, या कई बार जो पिछले credit manager जो छोड़ के चले चले गए हैं उन्होंने गलत कॉल ली थी कि प्रमोटर्स की एज ही पैंसठ सत्तर साल थी। अब मेरे पास जैसे प्रैक्टिकली मैंने अपने करियर में कुछ cases देखे हैं कि उनमें सिंगल गारंटर ही है प्रपोजल में, एक ही बंदा प्रपोजल में स्ट्रक्चर में है, डील में, वही प्रोपराइटर है, वही प्रॉपर्टी ओनर है। आइडियली हमें मिनिमम दो बंदों को अपने लोन स्ट्रक्चर में लेना ही चाहिए था। ठीक है, तो उन पर वो चेक कीजिए कि उनकी एज क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि सारे बंदे सत्तर सत्तर साल के हैं और किसी लीगल हायर को लिया नहीं हुआ। मेरे साथ अभी भी केस हुआ तीन महीने पहले कि क्लाइंट सारे तीन भाई हैं, तीनों भाइयों की एज किसी की सत्तर साल, किसी की बहत्तर साल, किसी की सिक्सटी सेवन ईयर्स, तीनों के बेटे भी हैं और उन बेटों को डील में लिया नहीं हुआ किसी ने। ठीक है, तो अब हमने उस प्रपोजल को रोका और अब हमने उनके बेटों को डील में ऐड किया अपनी। उनके सिबिल स्कोर्स को चेक कीजिए कि क्या सिबिल स्कोर्स थे लास्ट टाइम। लास्ट कंडीशंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लास्ट टाइम हमने प्रपोजल्स में क्या कंडीशनें लगाई थी कि कितनी कैपिटल वो बिजनेस में मेंटेन रखेगा, कितनी अमाउंट का स्टॉक इंश्योरेंस करवाएगा, कौन सा अकाउंट, अगर हमने कोई अकाउंट उसको क्लोज कराने के लिए बोला था कि पंजाब नेशनल बैंक का करंट अकाउंट क्लोज कराना है, एचडीएफसी का करंट अकाउंट क्लोज कराना है, एनी अदर, या एनी अदर कोई कमिटमेंट उसने की थी, जैसे ये भी एक कमिटमेंट है कि मैं बिजनेस शुरू करूंगा, ऐसे करूंगा, या उसने कोई सेल्स के बारे में कमिटमेंट की थी, या कोई रेशियो मेंटेनेंस के बारे में कमिटमेंट की थी, या कोई डेट के बारे में कमिटमेंट की थी कि मैं कोई और डेट नहीं उठाऊंगा, काइंड ऑफ that. तो कोई भी कमिटमेंट जो आपको नोटिस में आता है इस प्रपोजल पढ़ने से कि क्लाइंट से ये बातचीत लास्ट टाइम की गई थी और उसके अकॉर्डिंग ये कंडीशन मार्क की गई है या उसके अकॉर्डिंग ये प्रपोजल नोट में लिखा गया है, तो प्लीज उस चीज को पढ़िए और उस चीज को हाईलाइट कीजिए। जो भी चीजें आप यहाँ पे पढ़ेंगे, मतलब मेरी वर्डिंग नहीं, बात नहीं कर रहा, जो आप ऑब्जर्वेशन यहां से निकाल लेंगे, जैसे ये ये वाली निकाल ली, एज की निकाल ली, सिबिल की, या लास्ट कंडीशन की, उनको अपनी एक कॉपी पे साइड पे नोट डाउन करते जाइए। ठीक है, तो क्योंकि ये आपका एक रेडी रेकनर रहेगा जब आप केस को एडजस्ट करेंगे, ताकि आपके दिमाग में फिट हो जाएगा केस। प्रोजेक्शन चेक कीजिए कि लास्ट टाइम उसने सेल्स की प्रोजेक्शन क्या दी थी, और जो सेल्स के अलावा अदर फाइनेंशियल पैरामीटर्स होते हैं कि कितना प्रॉफिट दिखाएगा, आ, कितनी रेशियोज आएंगी, नेट क्या करंट रेशियो आएगी उसकी, क्या डीएससीआर आएगी, उन क्रिटिकल पैरामीटर्स को नोट कीजिए। मेजरली इसमें सेल्स को, एबिडा मार्जिन को, नेट प्रॉफिट को, कैपिटल मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, करंट रेशियो को, Gearing and leverage, gearing and leverage और जो inventory debtor and creditor cycle है, इन चीज़ों को नोट कर लीजिए कि लास्ट टाइम इन चीज़ों के बारे में क्या प्रोजेक्शंस की थी। अब मान लीजिए सितंबर 21 में आपने केस किया था, तो सितंबर 21 में आपके पास 21 के ऑडिटेड तो आए नहीं होंगे, तो 21 के आपके पास प्रोविजनल रिजल्ट्स आए होंगे, ठीक है। तो प्रोविजनल रिजल्ट्स में इन फिगरों के बारे में क्या क्या क्लाइंट ने डिक्लेयर किया था, ठीक है। और इकतीस तीन बाईस की आपने एक साल की तो एटलीस्ट प्रोजेक्शंस बनाई होंगी ना उस समय, तो उस समय आपने क्या क्या प्रोजेक्ट किया था कि कितनी सेल हो जाएगी, कितना ये मार्जिन मेंटेन रहेगा, ये सब वो नोट डाउन कर लीजिए एक जगह पे, वो कहाँ पे काम आएगा तो हम मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। लास्ट टाइम की एडजस्टमेंट कैसे की गई थी, मान लीजिए किसी क्लाइंट को आपने दो करोड़ की लिमिट दी हुई है तो दस करोड़ की उसकी टर्नओवर थी, या मान लीजिए उसकी आठ करोड़ की टर्नओवर थी पर दो करोड़ की लिमिट एलिजिबिलिटी उस पर फिट नहीं बैठती थी, बट क्लाइंट ने प्रोजेक्ट किया था कि मैं दस करोड़ की टर्नओवर कर दूंगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपने प्रोजेक्शन पे उसकी लिमिट को फिट कर दिया था। तो लास्ट टाइम एडजस्टमेंट कैसी हुई थी, किस बेसिस पे की गई थी, वो चेक कीजिए, और आपको उसको फिर लेटेस्ट चेक करना पड़ेगा कि कहीं उस चीज लास्ट टाइम क्लाइंट में कोई हवा में बात करके हमसे एडजस्टमेंट तो नहीं बना ली थी, ठीक है, तो वो चेक कीजिए। कोई टाइमलाइन तो नहीं दी थी हमने किसी डॉक्यूमेंट को सबमिट करने की। कई बार क्या होता है कि लास्ट टाइम हमने केस सैंक्शन किया, उसमें बोल दिया कि client to, client to close this loan within thirty days of disbursement, client to clear this overdue within thirty days of disbursement, client to submit the copy of lease deed within thirty days of disbursement, kind of that हमने ये कंडीशनें लगाई हुई थी। तो क्या इस तरह की कोई कंडीशन लगाई हुई थी जिसमें क्लाइंट को कोई टाइमलाइन दी गई हो कोई डॉक्यूमेंट सबमिट करने की, तो उन कंडीशनों को नोट कर लीजिए साइड पे कॉपी पे जो मैंने आपको लिखा है यहाँ पे। वैल्यूएशन रिपोर्ट चेक कीजिए कि लास्ट टाइम की वैल्यूएशन क्या थी, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हमें दी गई थी, क्या नेचर था उन प्रॉपर्टीज का, और वैल्यूएशन डेट क्या थी। इस पे ना कई क्रेडिट मैनेजर्स धोखा खा जाते हैं। आपके हर एक बैंक की एक पॉलिसी होती है कि वैल्यूएशन रिपोर्ट कितने साल के लिए वैलिड है, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए। तो क्या होता है कि अब मान लीजिए आपने वैल्यूएशन डेट देखी, वो थी वैल्यूएशन डेट दो हज़ार उन्नीस की, और आपका बैंक कहता है कि हर तीन साल बाद नई वैल्यूएशन करानी पड़ेगी, तो तीन साल तो आपके दो हज़ार बाईस अब चल रहा है, तो तीन साल तो हो गए आपके। तो अब आपको renewal के साथ relationship manager को बोलना पड़ेगा ना कि भाई लेटेस्ट वैल्यूएशन करवा के दो, मेरी वैल्यूएशन एक्सपायर हो गई है या विद इन वन मंथ होने वाली है एक्सपायर। तो ये चीज आप चेक कीजिए। उसकी लास्ट टाइम क्या बोरिंग्स थी, क्या, क्या उसमें नोट में हमने रिपोर्ट किया होता, क्या मेंशन किया होता कि क्या क्या लोन उसके चल रहे हैं, बोरोवर लेवल पे भी गारंटर लेवल पे भी, वो हमने नोट में मेंशन किया ही होता है लास्ट सैंक्शन नोट में, तो वो नोट कीजिए कि क्या क्या बोरिंग्स थी, ठीक है। तो ये कच्चा चिट्ठा उसका सारा बना लीजिए क्लाइंट का अपने पास, तो इससे आपकी दिमाग में एक बड़ी सी पिक्चर बन जाएगी कि केस था क्या एक्चुअली में, ठीक है। कोई लास्ट में आपको कोई कंसर्न्स थे, लास्ट प्रपोजल्स में जो कंसर्न्स हैं या जो प्रोज एंड कॉन्स होते हैं ना, कि स्ट्रेंथ क्या है प्रपोजल की और कंसर्न्स क्या है, उन चीज़ों को ध्यान से पढ़िए। देखिए स्ट्रेंथ्स तो चलो ठीक है, जो भी है स्ट्रेंथ्स, कंसर्न्स आप ध्यान से पढ़िए। कई बार कंसर्न्स लिखे होते हैं कि क्लाइंट हमारे साथ बैंकिंग नहीं कर रहा, क्लाइंट के सिबिल में ये है, तो उनके साथ उनका जवाब भी लिखा होता है कि क्लाइंट ने कमिट किया है कि मैं तीन महीने के अंदर आपके साथ चर्निंग शिफ्ट करूंगा, मैं तीन महीने के अंदर ये लोन क्लोज कराऊंगा। तो वो कंसर्न्स सारे नोट कीजिए और चेक कीजिए कि क्या वो कंसर्न्स इस साल भी परसिस्ट कर रहे हैं या वो रिजॉल्व हो गए हैं। आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा ना कि हमारा क्लाइंट एक साल में कहां से कहां तक पहुंचा, पिछले साल जो पोजीशन थी और इस साल जो पोजीशन है, क्या हम वहीं खड़े हैं या हम इंप्रूव हो रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, किस डायरेक्शन में हमारा क्लाइंट जा रहा है, क्योंकि ये आपका इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो है। ठीक है, तो ये चीज सारी अपने दिमाग में फिट कर लीजिए, एक, एक पूरी पिक्चर बना लीजिए अपने साथ। सबसे पहले तो सारे काम छोड़ के ये काम करना है आपको। जब आपने ये काम कर लिया, पिक्चर बना ली, देन सबसे पहले आप सिबिल और एसएमए चेक खोल लीजिए क्लाइंट के लेटेस्ट, लेटेस्ट वाले। तो अब लेटेस्ट सिबिल उसके चेक कीजिए और चेक कीजिए कि कोई सिबिल स्कोर में चेंज आया उसका, मतलब गिर गया, बढ़ गया, क्या हुआ, अगर गिरा तो किस वजह से गिरा। नई बोरिंग्स उसकी चेक कीजिए। अब नई बोरिंग से मेरा मतलब है जो लास्ट सैंक्शन में रिपोर्ट हो चुकी हैं तब तक का तो काम छोड़ ही दीजिए। ठीक है, अगर आपने लास्ट सैंक्शन या renewal सितंबर 21 में किया था तो उस समय मान लीजिए सिबिल आपने किया ही होगा सितंबर 21 में, तो तब तक, तब तक जुलाई या अगस्त की रिपोर्टिंग्स आ गई होंगी सितंबर में। तो जुलाई अगस्त के बाद से लेकर दिसंबर 22 तक उसने क्या क्या नई बोरिंग्स की हैं जो लास्ट सैंक्शन नोट में नहीं मेंशन थी, जिनके बारे में नहीं पता था, ठीक है, तो उनके बारे में नोटिंग्स कीजिए, चेक कीजिए और चेक कीजिए कि कहीं उसकी वजह से आपका क्लाइंट ओवर लीवरेज तो नहीं हो गया, आपका रिस्क एसेसमेंट तो नहीं बढ़ गया, या आपके लोन की एसेसमेंट पे कोई फर्क तो नहीं पड़ गया। फॉर एग्जाम्पल आपने 10 करोड़ के ऊपर 2 करोड़ की लिमिट उसको दी हुई थी, अब पता चला कि क्लाइंट ने 3 महीने पहले किसी दूसरे बैंक से 3 करोड़ का चैनल फाइनेंस भी ले लिया, इन्वेंट्री फंडिंग ले ली, तो इन्वेंट्री फंडिंग भी आपकी working capital limit है, तो वो आपके 10 करोड़ के ऊपर आप अपनी एडजस्टमेंट कैसे बिठाएंगे, तो ऐसे ऐसा कुछ ना हो गया हो, ठीक है। तो ये चीज आप चेक कीजिए, उसकी लोन इंक्वायरीज चेक कीजिए, क्योंकि ये आपका कस्टमर है, ठीक है, आपके साथ लिमिट चल रही है, इतना बड़ा रिलेशनशिप आपके पास साथ चल रहा है। अगर क्लाइंट दूसरे बैंकों के साथ लोन के लिए फाइलें लगा रहा है तो आपके लिए एक कंसर्निंग बात है कि क्यों लगा रहा है, अगर उसको कोई पैसा चाहिए था मेरे पास क्यों नहीं आया पैसा मांगने, और अगर वो वहां पे लोन लग, के लिए इंक्वायरियां लगा भी रहा है तो वहां पे उसका फिर लोन क्यों नहीं हुआ, क्या उनको कोई ऐसी चीज पता लगी क्लाइंट के बारे में, कोई ऐसा रेफरेंस चेक पता लगा जो हमें नहीं पता चला था, ठीक है। यू कैन इग्नोर द, हाँ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या है कि अब मान लीजिए लास्ट ईयर आपका सितंबर 21 में आपने केस किया था, चाहे renewal चाहे फ्रेश, तो उस समय आपने जुलाई अगस्त तक के सिबिल को एडजस्ट किया होगा, ठीक है, जब भी रिपोर्टिंग को, तो मान लीजिए मार्च 21 में उसकी कोई, मार्च 21 में उसकी कोई 90 दिन की डीपीडीज थी, किसी लोन में, मतलब ओवरड्यूज थे या कुछ था, उसके बारे में लास्ट सैंक्शन नोट में मेंशन था कि ऐसे ऐसे करके हुआ था, तो अब आपको दोबारा उसके बारे में नहीं पूछना, क्योंकि ये क्लाइंट के एंड पे भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ये चीजें आपके बैंक में ऑलरेडी डॉक्यूमेंट हो चुकी हैं, ऑलरेडी इसके बारे में एड्रेसिंग हो चुकी है। तो जो चीजें ऑलरेडी एड्रेस्ड हैं लास्ट सैंक्शन में, उनके बारे में दोबारा नहीं पूछना, ठीक है। लेटेस्ट क्रिलिक चेक आप कर लीजिए बारह महीने के, जो क्रिलिक चेक के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे एडजस्ट करना है, तो वो आप चेक कर लीजिए। मैंने सिबल्स के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है कि सिबल्स को कैसे रीड करना चाहिए, तो वो सारी रीडिंग तो आपको करनी करनी है, ये आपके एक्स्ट्रा पॉइंट थे बस renewal के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद जब सिबल हो गए तो आप लेटेस्ट फाइनेंशियल्स या जो भी फाइनेंशियल्स लिए हैं आपने, अगर लास्ट ईयर आपने सितंबर इक्कीस के प्रोविजनल लिए थे इकतीस तीन इक्कीस के, तो इकतीस तीन इक्कीस के ऑडिटेड आएंगे आपके पास और इकतीस तीन बाईस के ऑडिटेड आएंगे। तो वो सारे फाइनेंशियल्स आप चेक कीजिए और एक लेटेस्ट सीएमए बनाइए सेकंड स्टेप में। तो जब ये सीएमए बनाएंगे तो अब आपको क्या करना है, अब जो आपको करना है कि लास्ट टाइम, अब मान लीजिए सितंबर इक्कीस में जब लास्ट ईयर केस हुआ था तो आपको इकतीस तीन इक्कीस के प्रोविजनल रिजल्ट्स दिए होंगे और इकतीस तीन बाईस की आपने उस समय प्रोजेक्शंस बनाई होंगी, ठीक है। तो अब आपके पास इन दोनों के ऑडिटेड आ गए हैं, इसके भी ऑडिटेड आ गए, इसके भी ऑडिटेड आ गए, मतलब ऑडिटेड से मतलब एक्चुअल रिजल्ट आ गए, एक्चुअल रिजल्ट आ गए। अब जब आपके पास एक्चुअल रिजल्ट आ गए ना, तो अब आपको एक कंपैरिजन चार्ट बनाना है। कंपैरिजन चार्ट में आपको इकतीस तीन इक्कीस के प्रोविजनल में उसने क्या क्या फिगर्स डिक्लेयर की थी, की फिगर्स जो मैंने आपको ऑलरेडी बताई यहाँ पे, की फिगर्स क्या क्या डिक्लेयर की थी, और इकतीस तीन बाईस में उन की फिगर्स को क्या क्या प्रोजेक्ट किया गया था वो आपको लिख लेना है लास्ट में, ठीक है। अब आपको एक्चुअल ऑडिटेड के हिसाब से एक्चुअल फिगर्स क्या आ रही हैं इनके अगेंस्ट, उन उन फिगर्स का एक्चुअल डाल लेना है साथ साथ में कि एक्चुअल क्या आया और कंपेयर करना है। अगर मान लीजिए प्रोविजनल और प्रोविजनल फाइनेंशियल्स में और ऑडिटेड में जो फर्क आए आपके, ठीक है, अगर तो कुछ इंप्रूवमेंट हुआ फिर तो बड़ी बढ़िया बात है कि इंप्रूव हो गया। अगर कुछ रिड्यूस हुआ, मान लीजिए उसने प्रोविजनल में बोला था कि जी मेरी कैपिटल तो दस करोड़ है, ठीक है, आपके ऑडिटेड आए उसमें कैपिटल आई पांच करोड़ रुपए, ये तो कंसर्निंग बात होगी ना कि आपके सामने झूठे फाइनेंशियल रिप्रेजेंट किए क्लाइंट ने, झूठी चीज रिप्रेजेंट की। तो यूजली बैंक्स क्या करते हैं कि दस से पंद्रह परसेंट का अगर डिफरेंस हो प्रोविजनल और ऑडिटेड का या प्रोजेक्टेड और ऑडिटेड का, तो तब उसको इग्नोर करके चलता है कि चलो दस पंद्रह परसेंट तो फर्क हो ही जाते हैं। पर अगर दस परसेंट पंद्रह परसेंट से ज्यादा फर्क आ जाए तो ये चीज क्रिटिकल मानी जाती है अक्रॉस बैंकिंग सेक्टर, तो उसके बारे में क्लाइंट से पूछना चाहिए आपको, ठीक है, और इसके बारे में नोट करना चाहिए। तो ये शीट आपको अपने नोट में बनानी ही बनानी है। और जो दस पंद्रह परसेंट से ऊपर के डिफरेंसेस हैं जहां पे आपको क्लिक होता है कि यार ये क्रिटिकल डिफरेंस है, मान लीजिए सेल में डिफरेंस आ गया, प्रॉफिटेबिलिटी बहुत गिर गई एक्चुअल रिजल्ट्स में, तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी फिर क्लाइंट से जाके, ठीक है।
Commitments met or not, commitments met or not से मेरा मतलब वही है जो आप ये एनालिसिस बनाएंगे, क्योंकि इसमें आपका कैपिटल का कमिटमेंट भी आ गया कि कितनी कैपिटल उसने प्रोजेक्ट की थी लास्ट ईयर प्रोविजनल में, कितनी सेल उसने प्रोजेक्ट की थी, कितने उसने रेशियोज प्रोजेक्ट की थी, तो वो सारी मेट हुई है कि नहीं हुई है, ये आपका फर्स्ट पॉइंट में ही कवर हो जाएगा। बाकी आपको फाइनेंशियल एनालिसिस जैसे मैंने आपको सिखाया हुआ है वैसे फाइनेंशियल एनालिसिस तो करना ही करना है, वो कोई चेंज नहीं है, ये एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपके लिए। लिमिट एलिजिबिलिटी, एमपीबीएफ जो भी आप टर्नओवर मेथड से बना रहे हैं या टंडन कमेटी के हिसाब से बना रहे हैं, तो वो लिमिट एलिजिबिलिटी आपको अब आपको चेक करनी पड़ेगी रिवाइज्ड फाइनेंशियल्स के अकॉर्डिंग कि एलिजिबिलिटी आपकी बैठ रही है कि नहीं बैठ रही। अगर एलिजिबिलिटी नहीं आ रही है, आपको कोई कैपिटल इन्फ्यूजन करवाना बनता है, तो आपको क्लाइंट से उस तरीके से एंगेज करना पड़ेगा कि सर इन इन रीजन की वजह से लास्ट ईयर आपकी एलिजिबिलिटी आ रही थी क्योंकि आपने ये ये कमिट किया था, पर आपके अब एक्चुअल रिजल्ट्स चेंज हो गए हैं। क्यों चेंज हो गए हैं? क्योंकि आपने नए लोन्स कुछ उठा लिए हैं जिसके बारे में आपने हमें बताया नहीं, ठीक है। आपकी सेल्स की प्रोजेक्शन चेंज हो गई, आपने प्रॉफिटेबिलिटी गिरा ली, आपने कैपिटल गिरा ली, आपने कैपिटल उतनी मेंटेन नहीं की जितना बोला गया था, इसकी वजह से आपकी लिमिट एलिजिबिलिटी ऑब्वियसली हिट हो गई है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग आपको अब, अब हमें मिटिगेट करके देना पड़ेगा। तो ये चीजें, ठीक है, ये सब, ये सब कर लिया। उसके बाद अपना बैंकिंग एनालिसिस कीजिए क्लाइंट का। बैंकिंग एनालिसिस वैसे ही करना है जैसे मैंने आपको वीडियोस में सिखाया हुआ है, पूरा इन डेप्थ चेक कीजिए बैंकिंग को, कि चेक कीजिए कोई ट्रिगर पॉइंट तो नहीं है आपका। बस आपको renewal का केस है, आपका एग्जिस्टिंग कस्टमर है, तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है क्योंकि आपका एग्जिस्टिंग कस्टमर है तो आपके साथ सारी ट्रांजेक्शंस क्लाइंट की होनी चाहिए, कोई दूसरा बैंक नहीं इन्वॉल्व होना चाहिए आइडियली। तो अगर इन्वॉल्व है तो उसकी परमिशन आपके साथ होनी चाहिए। अगर आपकी परमिशन के बिना होल्ड कर रहा है या आपको लास्ट टाइम उसने बोला था कि मैं नहीं करूंगा अकाउंट या मैं अकाउंट को बंद करूंगा, बट स्टिल उसका ओपन है, स्टिल वो ट्रांजेक्शन कर रहा है, तो उस चीज़ को पॉइंट को नोट कीजिए और कंसर्न्स में अपने रेज कीजिए। जीएसटी रिटर्न्स उसकी चेक कीजिए और सेल्स का करंट ईयर का ट्रेंड चेक कीजिए कि किस जगह पे ट्रेंड जा रहा है, ताकि आप प्रोजेक्शंस उस अकॉर्डिंग कर पाएं और केस को पढ़ पाएं कि क्लाइंट किस डायरेक्शन में जा रहा है। आईटीआर का असेसमेंट ऑलरेडी जो नॉर्मल मैं आपको सिखाता हूं उसी तरीके से कीजिए। कोई भी अनदर डॉक्यूमेंट है, वैल्यूएशन रिपोर्ट का एनालिसिस कर लीजिए कि वैल्यूएशन रिपोर्ट में क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या-क्या नहीं। ये स्टेप सिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि काफी लोग इस चीज को इग्नोर कर देते हैं। अ, अगर आपके केस में स्टॉक ऑडिट एप्लीकेबल था पिछली कंडीशनों में, जो लास्ट सैंक्शन नोट में आपने पढ़ा होगा, अगर स्टॉक ऑडिट एप्लीकेबल था, स्टॉक ऑडिट यूजुअली बैंक साल में एक बार कराते हैं, तो लास्ट सैंक्शन में तो आपका स्टॉक ऑडिट जो भी हुआ होगा तो वो हुआ होगा। अब renewal जो होता है वो तो बारह महीने बाद होता है, तो जब आप अब आपके साथ पास लेटेस्ट स्टॉक ऑडिट होना चाहिए। अब मान लीजिए लास्ट केस आपने सितंबर इक्कीस में सैंक्शन किया था, ठीक है, अब अब दिसंबर बाईस है, तो स्टॉक ऑडिट उसने मान लीजिए, अ, उस समय सितंबर इक्कीस में उसने कोई, अ, मान लीजिए, अ, दिसंबर इक्कीस, दिसंबर बीस में स्टॉक ऑडिट करवाया था, वो उसने सितंबर इक्कीस में चला दिया, क्योंकि दिसंबर बीस से सितंबर इक्कीस तक कितने महीने बनते हैं, नाइन मंथ्स बनते हैं, ठीक है। उसके बाद उसने स्टॉक ऑडिट करवाया दिसंबर इक्कीस में, ठीक है, अब दिसंबर 22 में बैठे हैं, अब वन ईयर एक्सपायर हो गया है, अब वन ईयर एक्सपायर हो गया क्योंकि लास्ट स्टॉक ऑडिट हुआ था दिसंबर 21 में, आज आ गई है दिसंबर 22, तो वन ईयर बीत गया है और आपकी लास्ट कंडीशन थी कि 12 महीने में एक स्टॉक ऑडिट होना चाहिए। तो क्योंकि अब लास्ट स्टॉक ऑडिट हुए को एक साल हो गया है, तो अब आप ये स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट नहीं चलाएंगे अपने renewal के लिए, आप उसको बोलेंगे आरएम को कि लेटेस्ट स्टॉक ऑडिट करवा के दे, लेटेस्ट स्टॉक ऑडिट करवा के दे, वो रिपोर्ट मेरे को चाहिए ही चाहिए। ठीक है, तो स्टॉक ऑडिट आपको अच्छे से पढ़ना है कि स्टॉक ऑडिटर के क्या रिमार्क्स हैं, इसके बारे में भी मैं आपको सिखा चुका हूँ। स्टॉक स्टेटमेंट्स लास्ट छह महीने की आरएम, क्योंकि स्टॉक स्टेटमेंट क्लाइंट हमें ही सबमिट करता है हमारे बैंक को, तो क्लाइंट से मांगने की तो जरूरत है नहीं, आप आरएम से मांग लीजिए या ऑपरेशन डिपार्टमेंट से मांग लीजिए। तो वो छह महीने की स्टॉक स्टेटमेंट चेक कीजिए, स्टॉक स्टेटमेंट को कैसे चेक करना चाहिए वो भी मैं आपको वीडियो में सिखा चुका हूँ। पेंडिंग कंप्लायंस ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये आपको आरएम से लेने पड़ेंगे कि क्लाइंट के कौन कौन सी चीजें थी जो पेंडिंग फॉर सबमिशन है बैंक को। इसमें कई बार प्रॉपर्टी भी हो सकती है कि क्लाइंट ने कोई प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट मान लीजिए जमाबंदी पे लीन मार्क कराना था, या कोई नॉन इनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट देना था, या कोई प्रॉपर्टी टैक्स रिसीट देनी थी, वो पेंडिंग पड़ी है अभी भी, या कोई स्टॉक इंश्योरेंस का शॉर्टफॉल चल रहा है कि स्टॉक इंश्योरेंस करवाना था एक करोड़ का, बट अभी अस्सी लाख का स्टॉक इंश्योरेंस दिया, बीस लाख का पेंडिंग चल रहा है, या कोई डॉक्यूमेंटेशन क्लाइंट ने बोली थी कि ये डॉक्यूमेंट मैं आपको इतने दिन में सबमिट करूंगा, वो पेंडिंग चल रही है, या हो सकता है कि लेटेस्ट स्टॉक स्टेटमेंट उसने अभी पंद्रह बीस दिन से सबमिट ना की हो। जो भी लेटेस्ट पेंडिंग कंप्लायंस है वो ऑपरेशन डिपार्टमेंट से या जो भी आपकी कोई एमआईएस अगर सेंट्रल लेवल पे आती है तो वहां से रिट्रीव कीजिए और उनको क्लोज करवाना आपके लिए जरूरी है, जो क्लोज हो सकते हैं। अगर कोई पेंडिंग कंप्लायंस अभी भी क्लोज नहीं हो रहा, ठीक है, मतलब पेंडिंग कंप्लायंस वो वाले देख रहे हैं जो ओवरड्यू में है, ओवरड्यू में कई बार ऐसे होता है ना कि पेंडिंग कंप्लायंस में जैसे दिसंबर बाईस चल रहा है तो कोई कंप्लायंस इस तरह का है जो मार्च तेईस तक कंप्लाई करना है, वो तो फिर टाइम पड़ा है अभी तीन महीने, उसके बारे में तो अभी क्या ही मेंशन करेंगे। जो ओवरड्यू हो चुके हैं, जो जिनकी टाइमलाइन एक्सपायर हो चुकी है, हम उनके बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो वो जॉट डाउन कीजिए और उनको क्लोज करवाइए। उसके बाद क्लाइंट को विजिट कीजिए। अगर आपका यूजुअली बैंक एक करोड़ से ऊपर का केस हो तो उसमें विजिट करने के लिए बोलते हैं, तो आप क्लाइंट को विजिट कीजिए। अगर आपका छोटा केस है तो आप क्लाइंट से फोन पे बात जरूर कीजिए, उससे सारी चीजें डिस्कस कीजिए, कोई बिजनेस मॉडल में चेंज तो नहीं हुआ या जो भी आपकी ऑब्जर्वेशन निकल के आई है, आराम से उसकी विजिट रिपोर्ट ले लीजिए अगर आप खुद नहीं जा रहे तो स्मॉल केस में, ठीक है। अगर आप विजिट पे जाते हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कोलेटरल प्रॉपर्टीज को विजिट जरूर कीजिए, क्योंकि जो प्रॉपर्टीज दो साल पहले आपकी वैल्यूएशन हो चुकी थी, मान लीजिए लेटेस्ट वैल्यूएशन ड्यू नहीं है, रिवाइज्ड वैल्यूएशन ड्यू नहीं है, तो हो सकता है कि प्रॉपर्टी में उसने कोई चेंज ना कर दिया हो। कई बार हमारे पास एक आध केस ऐसे भी आए हैं तो उसकी रेजी प्रॉपर्टी थी, बिल्टअप प्रॉपर्टी थी, तो अभी मौके पे जाके देखा वो सारी प्रॉपर्टी उसने तोड़ के खत्म कर दी, वहां पे खाली प्लॉट ही रह गया। ऐसे सर्कमस्टांसेस भी होते हैं, तो ये चीज का मतलब ऑब्वियसली रिस्क नहीं लेना चाहिए। हाँ, बट क्लाइंट की कॉल पे आप जरूर कंफर्मेशन ले सकते हैं कि जैसे ये प्रॉपर्टी आपकी हमारे पास पड़ी हैं, तीन प्रॉपर्टी हैं, और इन ये प्रॉपर्टी आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड कमर्शियल प्रॉपर्टी है, एक प्लॉट है, एक रेजी प्रॉपर्टी है, क्या इनमें कोई चेंज तो नहीं हुआ, इनकी कोई ऑनरशिप तो नहीं चेंज होगी, या इनको कोई किराए पे तो नहीं चढ़ा दिया, या इनके ऊपर कोई मतलब कंस्ट्रक्शन वगैरह या कुछ और मॉडिफिकेशन तो नहीं किया, या मतलब एज इट इज है उनकी पोजीशन कोई चेंज तो नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ आप एक बार बात कर सकते हैं, पर पूरा ज़्यादा इन डेप्थ में भी मत जाइए। मैं अगेन मतलब एक लिमिटेड एक्सटेंट तक अपनी ऑब्जर्वेशंस रखिए इसमें। अब ज़्यादा डेप्थ में क्यों ना जाइए मैं आपको बताता हूँ। अब ये जो लास्ट पॉइंट मैं आपसे डिस्कस करना चाहता था, देखिए 180 डेज का टाइमलाइन होता है फ्रॉम द ड्यू डेट आपको renewal करने का। ना बैंक चाहता है कि उसका अकाउंट खराब हो, ये मुद्दे की बात है, ये पते की बात है सॉरी, ना क्लाइंट चाहता है कि उसका अकाउंट खराब हो, ठीक है। तो renewal तो आप चाहे लड़ मर भी जाओ, आपकी सेल उसकी कम हो जाए, उसके फाइनेंशियल खराब हो जाए, आप जितना मर्जी चिल्ला लो एज अ credit manager, अपने बाल नोच लो, अपना दिमाग खराब कर लो कि ये क्लाइंट ऐसे है वैसे है, renewal तो भाई आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। चाहे आप नो ऑप्शन बेसिस पे करो, चाहे आप डेविएशन सारी कंसर्न्स कीड़े डाल दो अपने पूरे के पूरे के भाई ये गंदे चीज़ है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, दस पॉइंट लिख दो गलत, renewal तब भी बैंक करेगा। ये चीज़ आप याद रखिए। मैंने खराब से खराब अकाउंटों का जो बिल्कुल ही मतलब जो मतलब काइंड ऑफ ना वेंटिलेटर पे होते हैं क्लाइंट, आखिरी सांसें ले रहे हैं, उनका भी renewal मैंने किया हुआ है, करना पड़ता है renewal, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। देखिए वो कहते हैं ना कि अब बच्चा पैदा हो गया घर पे, अब क्लाइंट आपका हो गया, तो चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बुरा हो, आपको संभालना ही पड़ेगा, ठीक है। तो वो renewal आपको करना ही पड़ेगा। तो इस वजह से समझिए चीज़ों को, असेसमेंट कीजिए, क्लाइंट से डिस्कस कीजिए, अपने कंसर्न्स रेज कीजिए, जो भी आपकी ऑब्जर्वेशंस हैं एज पर आरबीआई गाइडलाइंस, आपकी ऑब्जर्वेशंस आपके नोट में, आपकी आरबीआई गाइडलाइंस नहीं वर्ड बोलना चाहिए, मतलब एज पर स्टैंडर्ड प्रैक्टिसेस, आप लीगल प्रैक्टिसेस, आपकी ऑब्जर्वेशंस जो है आपके नोट में डॉक्यूमेंटेड होनी चाहिए कि कल को कोई केस फटता है तो आपको ये ना बोले कि क्रेडिट ने तो कुछ देखा ही नहीं था, क्रेडिट ने तो कुछ पॉइंट रेज ही नहीं किया, क्रेडिट ने तो कुछ स्ट्रेस का सिग्नल देखा ही नहीं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अपना असेसमेंट जरूर कीजिए, बट उसको लेके उसकी फाइल को अपने नीचे रख के उसके ऊपर बैठ मत जाइए। Renewal आपको निकालना पड़ेगा, ये चीज का ध्यान रखिए। ये चीज आपके ऊपर है कि आप उसको कितना डिले करना चाहते हैं, वो डिपेंड करता है कि कितना क्रिटिकली renewal फंसा हुआ है, ठीक है। आप इसमें अगर आपका renewal खराब है, क्लाइंट बहुत खराब है, आपको दिक्कत लग रही है क्लाइंट के ऊपर, तो आप उसमें कुछ चीजें एक्सप्लोर कर सकते हैं। मान लीजिए वो अपने वर्ड्स पे नहीं खड़ा होता, अपनी कंप्लायंसेस, अपनी कमिटमेंट्स जो उसने की थी उस पर नहीं स्टैंड कर रहा, तो पीनल इंटरेस्ट उसको लगा दीजिए, दो परसेंट का पीनल इंटरेस्ट, एक परसेंट का पीनल इंटरेस्ट लगा दीजिए, तो क्लाइंट के ऊपर अंडर प्रेशर आ जाएगा कि पहले ही ब्याज इतने बढ़े हुए हैं, दो परसेंट बैंक मेरे को और लगा रहा है, तो आप भी चाहते हैं कि क्लाइंट चले जाए, तो अब पर आप बोल पा नहीं रहे क्लाइंट को कि चले जाओ हमारे बैंक को छोड़ के, पीनल इंटरेस्ट लगा दीजिए, अपने आप मोरल प्रेशर आएगा, किसी दूसरे बैंक के पास अप्लाई करेगा। लिमिट रिड्यूस करने की उससे बात कर लीजिए, कुछ ज्यादा ही आपको खराब लग रहा है क्लाइंट की भाई ये तो एक महीने बाद फट जाएगा, बस फटने वाला ही है, तो उसका मान लीजिए दो करोड़ का लिमिट है और आज की डेट में डेढ़ करोड़ रुपए यूटिलाइज्ड यूटिलाइज्ड है और पचास लाख रुपए की खाली पड़ी है, तो पचास लाख रुपए तो बचाइए बैंक के, आरएम से बात कीजिए, अपने सीनियर से बात कीजिए, और जो पचास लाख की लिमिट है वो सिस्टम इमीडिएटली डाउनफॉल कर दीजिए। और लिमिट तो वैसे भी रीपेबल ऑन डिमांड होती है एज पर सैंक्शन लेटर, तो क्लाइंट भी आपको क्या बोलेगा कि आपने कैसे डाउनफॉल क्यों कर दिया, रीपेबल ऑन डिमांड है जी लिमिट, तो बोल दीजिए। मंथली ड्रॉप अप्लाई कर दीजिए, क्लाइंट से बातचीत कर लीजिए कि सर आपका अकाउंट हमें स्ट्रेस लग रहा है, आपका लिमिट एडजस्टमेंट हमारा फिट नहीं हो रहा, आपने बहुत ज़्यादा बोरिंग उठा ली है, आपकी टर्नओवर जो दस करोड़ की थी जिसके ऊपर हमने दो करोड़ दिया था, अब चार करोड़ की ही टर्नओवर रह गई है, दो करोड़ की लिमिट चल रही है, तो हम कैसे जस्टिफाई करेंगे आपकी एडजस्टमेंट को। आप कुछ लिमिट को पार्शली मंथली कम करना शुरू कीजिए, मान लीजिए लाख रुपए महीना हमें वापस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। नहीं हो रहा ये भी तो क्लाइंट को एग्जिट मार्क कर दीजिए, अपने सिस्टम में लिख दीजिए कि केस क्रेडिट की तरफ से एग्जिट मार्क केस्ड है, सेल्स को देखना है कि जैसे कोई एग्जिट की अपॉर्चुनिटी है तो इसको एग्जिट करना है, या इसका कोई रिव्यू लगा दीजिए कि भाई तीन महीने बाद इसकी चर्निंग को रिव्यू करेंगे, तीन महीने बाद सेल्स को रिव्यू करेंगे, या तीन महीने बाद फिर से क्लाइंट को रिव्यू करेंगे हम लोग, ठीक है। renewal तो आपको करना ही पड़ेगा, व्हाट सो एवर कंडीशन जो आपको सुटेबल लगती है आप लगाइए इसमें से as per case to case basis. Sometimes अगर आपके पास, कई बार आपके पास देखिए ऐसे सर्कमस्टांस भी आते हैं मेरे पास कि आपके आपका renewal ड्यू था और उसके बाद छह महीने बीत गए, मतलब एक सौ अस्सी दिन बीतने वाले हैं, और renewal आपके पास पांच दिन पहले ही आया, वन एटी डेज एक्सपायर होने से भी पांच दिन पहले ही लॉग इन हुआ कि भाई renewal करना है, renewal करना है, वन एटी डेज एक्सपायर। गुस्सा तो बहुत आता है, पर क्या करें, कई बार आरएम की गलती हो सकती है, कई बार क्लाइंट की भी, क्लाइंट भी ऐसा हो सकता है कि आपके पास डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं कंप्लीट है, तो अब क्या करें कि पांच दिन रह गए, अगर ना पांच दिन में किया तो टेक्निकल एनपीए हो जाएगा, बैंक भी फंसेगा, कस्टमर भी फंसेगा, तो renewal तो करना पड़ेगा। तो इस, इस, इस सिनेरियो में short renewal कर दीजिए। short renewal मतलब जो कंप्लीट renewal होता है वो तो ट्वेल्व मंथ्स का होता है, ट्वेल्व मंथ्स की वैलिडिटी वाला। short renewal होता है कि आपने सिर्फ तीन महीने के लिए वैलिडिटी को बढ़ाया लिमिट की, रेदर देन बारह महीने की वैलिडिटी बढ़ाने के तीन महीने के लिए वैलिडिटी को बढ़ाया, और उस समय आप ये एक बार ये इस जंजाल से आप बाहर निकल जाते हैं एज पर आरबीआई नॉर्म्स, ठीक है, वो उस जंजाल से बाहर निकल जाते हैं तो आपको एक ब्रीथिंग स्पेस मिल जाती है तीन महीने की और, तो इसको short renewal बोलते हैं। तो short renewal वर्ड आपको काफी बार सुनने में भी आएगा जब आप प्रैक्टिकली काम करेंगे। तो ये चीजों को आप एज अ लास्ट रिजोर्ट ही यूज कीजिए। ये चीज आप यूज कर सकते हैं अगर आपका क्लाइंट काफी खराब चल रहा है, अगर क्लाइंट एग्री करता है इन चीजों से, ठीक है, पर इसकी हैबिट मत बनाइए कि भाई ठीक है, ये मत अपने दिमाग में रखना कि यार renewal तो करना ही पड़ेगा अल्टीमेटली, रोके करो हंस के करो, ठीक है, renewal तो करना ही पड़ेगा, तो फिर क्या एज एन आरएम भी एज अ credit manager भी ये चीज मत सोचना आप कि यार वो पता ही है renewal तो करना ही पड़ेगा, चाहे रोके करो चाहे हंस के करो, तो लेके बैठे रहो कि इसको वन एटी डेज जब होने वाले होंगे तभी लॉग इन डालना, क्रेडिट अपने आप करके देगा पांच दिन में, ठीक है। ये थॉट प्रोसेस मत रखना भाई, बैंक के लिए काम कर रहे हैं, कुछ जिंदगी में करना है तो वैल्यू एडिशन वाला करना है, खुद की भी वैल्यू एडिशन करनी है और बैंक को भी वैल्यू एडिशन करके देनी है। टाइम पास के लिए नौकरी कर रहे हैं तो फिर कोई फायदा नहीं है इस नौकरी का, ठीक है। तो ये चीज़ों का आप प्लीज़ अपने माइंड में ध्यान रखिए। तो I don't think मैंने, I think मैंने अपना मतलब बिलीव कर रहा हूँ कि काफ़ी चीज़ें मैंने इनपुट दे दी हैं आपको कि रिन्यू plain renewal cases को कैसे एडजस्ट करना चाहिए, कैसे टेकअप करना चाहिए। रेस्ट अगर आपको कुछ लगता है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए। तो बने रहिए चैनल के साथ। Thank you very much guys.